गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो आज हम लोग जा रहे हैं बागों की सेर करने और गाउं की सेर करने तो हम आप लोगों को अपने साथ ले चल रहे हैं आप सभी लोग हमारे साथ बने रहे हैं देखिए हमने आम तोड़ी है तो आज हम आपको आम की पूरी बाग दिखाएं पपीते के पेड़ दिखाएंगे और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आपने साइद पहले नहीं देखी होंगी तो हम गाउं की तरफ चलते हैं और गाउं की सहर आपको कराते हैं देखिए कितनी बड़िया हर्याली लग रही है हर्याली लगी हुई है यह भी बाग ही है आम की तो हम लोग यह भी राज़ते में हैं जहां हमें जाना है अभी हम अहां पहुंचे नहीं हैं तो राज़ते में काफी हर्याली थी तो मैंने सोचा क्यों न यहां की थोड़ी से वीडियो बना लें आप लोगों को दिखा दें यहां का नजारा की कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर देखें गाउं की रोड है सननाटी रोड है एकदम बहुत काम इस पर गाड़ियां चलती हैं तो यह देखिए हम लोग बागों के बीच वाली रोड पर खड़े हुए हैं और यहीं पर हम वीडियो बना रहे हैं तो आप सभी लोग हमारी वीडियो पर बने रहेगा क्योंकि आज हम आपको पूरी वीडियो में हर्याली हर्याली ही दिखाएंगे तो आप सब लोग देखिएगा तो आप देख रहे होंगे कि कितना अच्छा द्रस्य है कितना सुन्दर लग रहा है यहाँ का सीन यह हमारी ग राज्ते के लिए तो हम थोड़े से फ्रूट ले रहे हैं तो फ्रेंट्स अब हम लोग दीखाई दिखा द्रें हैं आप देख सकते हैं जिधर भी हम नजर उठाते हैं उधर हमें बाग बगीचे और हरे हरे पेड़ पौधे ही दिखाई दे रहे हैं तो यहां का नजारा बहुत अच्छा है बहुत अच्छा लग रहा है हम मलियाबाद का कोरी जा रहे हैं यह हमें रास्ते में एक बाग दिखाई दी है तो हम उसी बाग में रुख गए हैं यह बाग भी बहुत अच्छी बाग है यहां पर भी बहुत सारे पेड़ लगे हुए हैं और बहुत सारे खेत भी हैं तो आप सभी लोग देखिए हमारे साथ कि कितना अच्छा लग रहा है कितना मौसम सोहाना लग रहा है एक पेड़ दिखाई दिया है जिसमें आम लगे हैं बहुत ज़्यादा आम नहीं लगे हैं फ्रेंट दसेरी तो सारी खतम हो चुकी है तो उसके अलावा जो लंगडा और फजली आम रहती है उसे ही थोड़ा हमें दिखाई दिया है एक पेड़ पे लगा हुआ क्योंकि दसेरी तो इस समय है नहीं तो जो है हमारे साथ वो हम आपके साथ सेर कर रहे हैं तो देखिए यह फजली आम है तो यह हम आ करता है वह कच्चा आम ही खाती है तो उसको दिखाई दे गया है तो और पो इस समय कच्चे आम तो मिल नहीं रहे हैं तो यह पेड़ पर लगा हुआ कच्छा AIम मिल गया है तो काफी खुस हो गया देख के इसको कुकर टोड़ पी लिया आय है और यह बहुत ज़्यादा खुस है कि उसको कच्छा आम मिल गया है तो फ्रेंट्स यह देखिए हम लोग पहुंचने वाले हैं देखी रास्ते में हमें कटहल दिखाई दिया है कटहल ट्रक पे कटहल लदा हुआ है कितना ज़्यादा कटहल है बड़ा-बड़ा सा कटहल है यह इसी बाग से तोड़ा गया है और यहीं से यह ट्रक लोड हुआ है तो इस बाग में कटहल के भी दो से तीन पेड़ है और उन्हीं पेड़ों से यह इतना सारा कटहल निकला है आप देखिए कितना कटहल है और यह देखिए हम आपको चान्नी का पेड़ दिखा रहे हैं यह देखिए कितना बड़िया पेड़ है चाननी का इस पर फूल फूल लगे हुए हैं बहुत सारे फूल लगे हैं तो यह सीन काफी मुझे अच्छा लगा तो मैंने सोचा कि यह विडियो हम आप लोगों की साथ सेयर करें तो यह देखिए पेड़ कितना बढ़िया से चल रहा है बारिस का सीजन है तो पेड़ वैसे भी पूरी तरह से अच्छी ग्रोध पे हैं और यह देखिए यह लौकी का पेड़ है जो लगा हुआ है अभी इसमें लौकी नहीं लगी है फूल इसमें बहुत सारे लगे हुए है लेकिन इसमें लोकी नहीं लगी है इसके आगे हम आपको पपीते का पेड़ दिखा रहे हैं देखिए इसमें पपीते लगे हुए हैं अभी पपीते पके नहीं हैं कच्चे पपीते हैं तो आप देखिए हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं ये देखिए पपीते तो बहुत सारे हैं लेकिन अभी सारे के सारे कच्चे हैं पके नहीं हैं तो ये हम घूम रहे हैं गाउं की सेर कर रहे हैं तो देखिए ये हम गाउं में टहल रहे हैं आये हुए हैं यहां हमारी नंद रहती थी तो हम इने से मिलने आये हैं और यहां पर बागों की सेर भी करने आए हैं तो आप देखिए तो ये मंदिर है माता जी का देखिए यहां का माहोल क्या है कैसे यहां पर लोग रहते हैं ये देखिए गाय आ रही है गाय चरने गई थी और आप अपने घर वापस आ गई है तो हम सब लोग यही राज़ते में टहल रहे हैं पूरा गूम गूम के हम लोग पूरे गाउं का मौइना कर रहे हैं तो गाउं का माहोल है बड़ा हिस्सांत माहोल है फ्रेंट्स यहां बहुत अच्छा लग रहा है कच्छे मकान है कुछ पक्के मकान भी बने हुए है लेकिन यहां पर प जाद लगे हैं पेड़ बहुत जाद लगे हैं बहुत ठंडी ठंडी हवा लग रही है यहां पर और यह देखे क्यों निकालने वाली मसीन है ठयसर जिसको कहते हैं यह त्रेसर है ट्रेक्टर खड़ा हुआ है ट्राली खड़ी है यह देखें सरकारी नल भी लगा हुआ है बहुत अच्छा नजारा है यहां का तो हम सब लोग गली-गली कलियारे से जा रहे हैं घूम रहे हैं तो यह देखें हम सब लोग आए हम यह मेरे नंद है और यह इनका लड़का है हम लोग यहीं पर आए हुए है हम लोग काकोरी में हैं इस टाइम और काकोरी की सेर कर रहे हैं अब हम लोग यहां से निकल रहे हैं अपने घर की तरफ जाने वाले हैं दिखाएंगे ये देर सारा आम टूटा है बाग से तो ये सारा आम जा रहा है अभी ये लोड होगा डाले पर लदेगा और ये मंडी चला जाएगा तो आप देखिए कैरट लगी हुई है और ये दादा जी आ रहे हैं तो दादा जी बोल रहे हैं कि अभी डाला आने में और आ रहे हैं तो यह देखिए घर का आने का जो रास्ता है वो भी पूरा हर्याली भरा रास्ता ही है यह पूरे गांजे के पेड़ लगे हुए हैं यहाँ पर फ्रेंड्स यह सब गांजा है जो रास्ते में लगा हुआ है आप देख सकते हैं यह देखिए और बिल्कुल सनाठी रोड है यहाँ पर बहुत जदा गाड़िया नहीं चलती है बहुत जदा भीड़ भाड नहीं रहती है यह गांजा की रोड है तो यहाँ पर डाले चलते हैं डाले जो बागों को आते हैं और अपना लोड रोड होता है आम है कटहल है यह रोड से ये मंडी को जाती है बिकने के लिए देखिए गाओं दिखाई दिया है हमें फ्रेंड्स देखिए कितने बड़े-बड़े मकान बने हुए हैं यहाँ पर आपको कोई भी मकान छोटा नहीं होगा यह गाओं के मकान है तो बहुत बड़े-बड़े मैदान है यहाँ पर और हर मकान बहुत बड़ी एरिया में बना हुआ है कच्चे मकान भी है यहाँ पर लेकिन सारे कच्चे नहीं है कुछ पक्के मकान भी मुझे दिखाई दे रहे हैं और देखिए कितना बड़ा यह फिल्ड पड़ा हुआ है यह खेत है इसमें अभी तो खेती हो रहे हैं देखे इसमें पपीते का पेड़ भी बहुत बड़ा सा लगा हुआ है हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं और बड़े-बड़े से मकान हमें राजते में दिखाई दे रहे हैं ये सारे मकान खेतों में बने हुए हैं और ये खेतों के 20 से होके रोड निकला है तो ये सारे जो मकान दिखाई दे रहे हैं ये गाउं में नहीं है ये सब खेतों में बनाये हैं तो यहाँ पर अभी गनी बस्ती नहीं है बहुत कम बस्ती है जो लोग गाउं से निकल कर बाहर अपने खेतों में उन्होंने मकान बनाया है तो यह वही हम दिखा रहे हैं आपको क्योंकि हम गाउं से बाहर निकल आये हैं और अब हम घर की ओर जा रहे हैं रास्ते में हैं यह देखिए यहां पर कितना अच्छा लग रहा है यह गाउं के बच्चे औरते सब जा रही हैं अपने खेतों पर इधर जानवर चरा रहे हैं बच्चे यह भैसे हैं चर रही हैं बच्चे बाल खेल रहे हैं यही पर अपने जानवर को चारा चरा रहे हैं और खेल भी रहे हैं तो यह बागों का नजारा है यह नजारा आपको क कैसा लगा ये मुझे कमेंट करकर जरूर बताईएगा लाइक शेयर तो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा फ्रेंड्स क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपके लिए बहुत महिनत किये हम बहुत दूर आये हैं जहां कि हर्याली हम आपको दिखा रहे हैं तो फ्रेंड्स आप लोग एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ये देखे तालाब है ये तालाब रास्ते में पढ़ता है अभी यहां पर कुछ नहीं लगा हुआ है सिंगाडे के सीजन में यहां बहुत सिंगाडे लगा जाते हैं तो ये हम लोग घर की ओर चारे हैं ताइंग